नमस्कार दोस्तों, ये है किस्से कहानी का अद्भुत संसार। आज मैं सुनाने आई हूँ पंचतंत्र की कहानियों में एक नई कहानी लेके। मैं हूँ भगवती सक्सेना गौड़। अब सुनिए लालची ब्राह्मण एक कहानी। एक गांव में लालची स्वभाव के चार ब्राह्मण किशोर रहते थे। एक बार उन्होंने ज्ञान प्राप्ति के लिए नंद किशोर नाम के एक विद्वान महात्मा के पास जाने का फैसला किया। नंद किशोर वन में अपना आश्रम बनाकर रहते थे। अपनी विद्वता के लिए वे दूर दूर तक प्रसिद्ध थे। अपने घर वालों की अनुमति लेकर वे चारों नंद किशोर के आश्रम की ओर चल पड़े। <clears throat> जब वे आश्रम पहुंचे तो उन्होंने नंद किशोर को ध्यान मग्न देखा। वे चारों हाथ जोड़कर उनके सामने खड़े हो गए। काफ़ी देर बाद जब नंद किशोर जी ने आंखें खोली तो चारों ब्राह्मण लड़कों को खड़े पाया। वे उनसे बोले, बोलो बालकों, तुम लोग यहाँ क्यों आए हो? हम यहाँ ज्ञान प्राप्ति के लिए आए हैं। ज्ञान प्राप्त करके हम समृद्ध बनना चाहते हैं। लड़कों ने उत्तर दिया। उनकी बात सुनकर साधु मन ही मन मुस्कुराए। सोचने लगे, ये नादान बालक अभी समृद्धि का वास्तविक अर्थ नहीं समझते, क्योंकि उनसे कहा, फिर उन्होंने उनसे कहा, मैं तुम्हें ऐसा वरदान दूंगा जिसके प्रभाव से तुम समृद्ध बन जाओगे, लेकिन इसके पहले मैं तुम्हें धन को सही प्रकार से उपयोग करना सिखाऊंगा। मैं तुम्हें अपना शिष्य बनाने को तैयार हूँ। चारों ब्राह्मणों ने नंद किशोर के चरणों में प्रणाम करके उन्हें गुरु रूप में स्वीकार कर लिया। फिर वे वहीं आश्रम में रहकर विद्या अध्ययन करने लगे। नंद किशोर पूरी मेहनत करके उन्हें पढ़ाते थे। शीघ्र ही उन्होंने उन ब्राह्मण नवयुवकों को सभी विद्याओं का ज्ञान करा दिया। जब उनकी शिक्षा पूरी हो गई तो एक दिन नंदकिशोर उन चारों को बुलाकर बोले, मुझे जो कुछ आता था वो सब मैंने तुम्हें सिखा दिया। अब ऐसा कुछ भी शेष नहीं जो मेरे पास हो और तुम्हारे पास ना हो। अब तुम्हारे पास वह सामर्थ्य है कि तुम धन का उचित उपयोग कर सको। यह सब आपकी कृपा का फल है, चारों शिष्यों ने सिर नवाकर कहा। अब मैं तुम्हें एक वरदान देता हूँ। नंदकिशोर शिष्यों को कुछ फूल देते हुए बोले, इन फूलों को चार थैलों में रखकर उत्तर दिशा की ओर जाओ। रास्ते में जहाँ कहीं भी धन होगा, ये फूल वहीं गिर जाएँगे। तुम उस जगह की खुदाई करके धन प्राप्त कर लेना। उन लड़कों ने वे फूल ले लिए और नंद किशोर का धन्यवाद करके आगे बढ़ चले। चलते चलते वे आश्रम से काफ़ी दूर पहुँच गए। तभी एक शिष्य को अनुभव हुआ, उसका थैला खाली है, फूल कहीं गिर गया था। वे चारों फूल के गिरने का स्थान खोजते हुए लौटने लगे। उन्होंने फूल को मार्ग के किनारे पड़ा पाया। उन शिष्यों ने उस स्थान की खुदाई शुरू कर दी। उन्हें वहाँ तांबे के सिक्कों का भंडार मिला। जिस शिष्य का फूल वहाँ गिरा था, वो दूसरे शिष्यों से बोला, हमें इस स्थान से इतना धन मिल गया और हम अपना, हम चारों अपना जीवन आराम से काट सकते हैं। मेरा विचार है कि अब तुम लोग को भी आगे जाने की कोई आवश्यकता नहीं है, हम यही सिक्के आपस में बांटकर घर लौट चलते हैं। उसकी बात सुनकर दूसरा शिष्य हंसता हुआ बोला, अरे भाइयों, इसकी बात मत सुनो। अगर इस तांबे के सिक्के मिले हैं तो हो सकता है हमें चांदे सोनी चांदी के सिक्के मिले। अगर इसे तांबे के सिक्के मिले हैं तो हमें सोने के चांदी के सिक्के भी मिल सकते हैं। हमें आगे चलकर अपना भाग्य आजमाना चाहिए। अन्य युवकों ने उसकी बात मान ली। फिर सिक्के पाने वाला युवक घर लौट गया और अन्य युवक आगे चल पड़े। अगले दिन दूसरे शिष्य का फूल गिर गया और वो उस स्थान पर खोदा तो चांदी के सिक्कों का विशाल भंडार प्राप्त हुआ। उसने भी अपने मित्रों से चांदी के सिक्के आपस में बांट लेने की पेशकश की, लेकिन वे तैयार नहीं हुए। उन्हें आशा थी कि उनके भाग्य में और भी ज़्यादा धन होगा। फिर चांदी के सिक्के पाने वाला शिष्य अपने घर चला गया और शेष दो शिष्य फिर आगे बढ़े। तीसरे दिन तीसरे शिष्य का फूल गिर पड़ा। जब उस स्थान पर खोजा गया, उस स्थान पर खोजा गया तो सोने के सिक्कों का भंडार मिला। ये देखकर वो और प्रसन्न हो गया और अपने मित्र से बोला, मित्रवर, अंत में हमें सोना मिल ही गया। ऐसा करो, आधा हिस्सा तुम ले लो और आधा मैं ले लेता हूँ। बिल्कुल नहीं, मुझे तुम्हारी पेशकश स्वीकार नहीं। हमारे पहले साथी के तांबे के सिक्के मिले, दूसरे को चांदी की मुद्राएँ मिली, जबकि तुम्हें स्वर्ण मुद्राएँ मिली। हो सकता है मुझे रत्न मिले, मैं तो और आगे जाऊँगा। तीसरा मित्र उसी स्थान से घर लौट गया, जबकि चौथा आगे बढ़ता रहा।
कुछ और दिनों की यात्रा के बाद वो एक बीहड़ रेगिस्तान में जा पहुंचा। वहाँ उसने एक आदमी को देखा जिसके सिर पर एक बड़ा पहिया घूम रहा था। आदमी के चेहरे और सिर के बाल पक गए थे। वो बेहद कमजोर और परेशान हाल में लग रहा था। उस आदमी को देखकर चौथे शिष्य को बहुत हैरानी हुई। उसने पूछा, क्या हुआ? ये पहिया तुम्हारे सिर पर कैसे चक्कर लगा रहा है? उसके ये कहने की देर थी कि वह पहिया उस आदमी के सिर से हटकर शिष्य के सिर पर जा पहुंचा और चक्कर काटने लगा। शिष्य भय और पीड़ा से चीखने लगा। आखिरकार मैं आजाद हो ही गया। वो आदमी बोला, यह पहिया मेरे सिर पर तब आया था जब मैं दौलत की तलाश करता हुआ यहाँ आ पहुँचा था। मेरे लालच का भाग्य, मेरे लालच के भाग्य ने मुझे ये दंड दिया है और ये तुम्हारे सिर जा पहुँचा है। जब कोई अन्य लालची व्यक्ति यहाँ आएगा, लालची व्यक्ति यहाँ आएगा तो यह तुम्हारे सिर से हटकर उसके सिर पे चला जाएगा, तब तक तुम इसे भुगतो। यह कहकर वह व्यक्ति वहां से चलता बना। बेचारा ब्राह्मण वहीं कलपता रह गया। अब वो पछता रहा था कि उसने अपने मित्रों की पेशकश क्यों नहीं मान ली, लेकिन अब क्या हो सकता था, अब तो उसे लालच का फल भुगतना ही था। इससे शिक्षा क्या मिलती है? लालच मनुष्य को हमेशा कठिनाई में डाल देता है। मेरी कहानी यहीं समाप्त होती है। नमस्कार दोस्तों, ये था फलक का Kissa Kahani चैनल। मिलते हैं फिर हम दूसरी कहानी में। धन्यवाद।